विंद्ध ने भरपूर प्यार दिया, केंडर में एक बार फ़र मोदी की सरकार बनेगी मोदी के सामने विपक्ष में कौन यह एक बड़ा सवाल है यह गट बंधन नहीं ठक बंधन है, विचार नहीं विपक्ष टुकडों में बटा है मोदी के निर्चुत में एक नए भारत का नर्माण हुआ है कमलनात को नशियत देते हुए उन्होंने वक्त है बदलाव का नारा दिया बेरोजगारों को बंदर नचाओ रोजगार दिया जा रहा है किसानों को बोनस गरीबों की योजनाय बंद मत करो पूर्व मुख मंटी ने हवाई जाज की जहगे ट्रेन से यात्रा करने के दोरान कहा प्रदेश के पूर्व मुख मंटी सिवरा सिंग चोहान रीवा में भारत्य जनता पार्टी के प्रत्याशी का परचा दाखिल कराने के बाद आमसभा को संबोधित करते नजर आए उसके बाद जैसे ही रीवा एयरपोर्ट पहुंचे पता चला भोपाल का मौसम खराब है हवाई जाज वहां उतर नहीं सकता इसलिए उन्हें हवाई मार्क छोड़ कर ट्रेन के रास्ते भोपाल का सफर करना पड़ा रीवा रेलबे स्टेशन में रेवांचल एक्सप्रेस लेट होने की वज़े से उन्होंने लगबख 35 मिनट वहां पर बिताए इस दौरान उन्होंने हम सबसे बात करते हुए कहा बिंध ने भरपूर प्यार दिया है इस बार भी मिलेगा केंडर में नरेंडर मोधी की सरकार एक बार फिर से बनेगी मोधी का कोई मुकाबला नहीं है बिपक्ष के सामने सबसे बड़ा सवाल है मोधी के सामने कौन यूपिय गटबंधन पर उन्होंने चुटकी लेते हुए कहा यह गट बंधन नहीं ठक बंधन है ना दल मिलते हैं ना विचार विपक्ष टुकडों में बटा हुआ है प्रधान मंची नरिंड मोदी के नेत्रत में एक नय भारत का नर्मान हुआ है प्रदेश की कमलनाथ सरकार को नसीहत देते हुए उन्होंने कहा कॉंग्रेस ने नारा दिया था वक्त है बदलाव का सोचा था बदलाव होगा किसानों के कर्ज माफ होंगे बिरोजगारों को रोजगार मिलेगा किसानों को उनकी फसल का उचित मूले मिलेगा लेकिन यहाँ प्रदेश की मुख मंत्री बंदननाच जैसे काम बिरोजगारों को दे रहे हैं प्रदेश की कमलनाच सरकार गरीबों के हित में चलाई जा रहे ही योजनाओं को बंद कर रही है मुख मंत्री भले ही नहीं हूँ लेकिन जनता का प्यार और स्मय हमेशा साथ बना हुआ है लोगसभा के चुनाओं में फिर से भारती जनता पारिटी की सरकार बने और मोदी जी फिर भारत के प्रधानमत्री बने एक लहर बिंधे में भी है मध्धुदेश में भी है बीजेपी और कॉंग्रेस और बाकी दलों का कोई मुकाबला नहीं है गटवंधन कोई दिलों का गटवंधन नहीं है ठगवंधन है जनता को ठगने के लिए एक होने की कोशिस करते हैं लेकिना सिद्धान्त मिलते हैं ना विचार मिलते और नेतरत के सवाल पर हमारे नेता नरंद्र मोदी है तो सामने कौन कई खानों में बटा हुआ प्रिदिपक्ष मोदी जी का मुकाबला नहीं कर सकता एक नए भारत का होद है मोदी जी के नेतरत में हुआ है बेहबब साली गौरब साली संपन सम्रिद और सक्ति साली भारत इसको और आगे बहाने के लिए मुझे पूरा विस्वास है कि बिंदिक की जनता और मदुपेस की जनता का भरपूर आशिरवाद मिलेगे कमल लांदी को क्या नसीहत देना चाहते है सोचा था वक्त है बदलाओगा तो किसानों के करजे माफ होंगे यहां राहुल बाबा कह गया थे चितगूट में मुबाइल की फैक्टिव खुलवाएंगे नौजवानों को रोजगार देंगे अब वो कह रहे हैं कि नौजवान धोर चराएं और बेंड बजाएं कल कहेंगे बंदर नचवाएं रीच पकड़ लाएं अब यह जो बादा किया वो निभाना पड़ेगा आप करज माफ कीजिए बेरोजगारी भत्ता दीजिए नौजवानों को रोजगार दीजिए यह तो दूर कम सकम किसानों की वो योजना जिसका पैसा हमने दिया थे पैकर दिया थे 500 रुपया कुंटल सोयाबीन पर बोनस और धान 25 रुपया कुंटल 36 गड़ खरीदे हमारा 1750 बैचे किसान यह न्याए नहीं है पूरा दाम दो धान पर बोनस चाहिए भावंतर का पैसा चाहिए और गरीबों की संबल योजना कम से कम बंद ना करे गरीबों के इलाज का अधिकार चिन गया बिजली के बिल बड़े बड़े आ रहे है यहां तक कि माताओं बेहनों को गरीब को बेटा बेटी के जनम के पहले 4000 जनम के बाद 12000 रुपय देते थे वो बंद हो गए एक्सिडेंट में मौत होती थी चार लाक रुपया सामा निमर्टी उपए दो लाक रुपया और तो और अंतिम संस्कार और कफंत अंतिम के लिए भी 5000 जार रुपय देते थे वो तक कि सरकार ने चीन लिए कम सकम यह तो दे